हेलो फ्रेंड्स गाइस मेरा नाम है विशाल और लास्ट थ्री वीडियोस में मैंने आपको दिखाया इंट्रोडक्शन टू blogging blogging क्या है। उसके बाद मैंने आपको बताया कैसे आपको एक निश फाइंड करनी है और कैसे कीवर्ड रिसर्च करना है, ये हमने थर्ड वीडियो में देखा। ये हमारा फोर्थ वीडियो है ब्लॉगिंग के ऊपर और इसमें हम देखेंगे किस तरीके से आप अपना एक ब्लॉग सेटअप कर सकते हैं, अपनी एक वेबसाइट सेटअप कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ गाइस मैं गाइस मैं आपको दिखा दूँ कि ये जो भी वेबसाइट है पतंजलि डॉट कॉम, इस पर मैं अभी सेटअप करने वाला हूँ। और ये अभी अगर मैं आपको दिखा दूँ तो बिल्कुल ब्लैंक है, ठीक है, बिल्कुल ब्लैंक एक फ्रेश wordpress वेबसाइट है। और गाइस अगर आपको देखना है कि कैसी ये वेबसाइट आपकी दिखेगी, आज हम लोग कैसा बनाने वाले हैं, तो ये वेबसाइट आप देखिए यूट्यूबर बायो डॉट इन। तो ये देखिए बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन, और जितनी सिंपल डिज़ाइन क्लीन डिज़ाइन रहेगी ना, उतनी ही आपकी ज़्यादा स्पीड अच्छी आएगी वेबसाइट की और ज़्यादा अच्छे से रैंक भी होगी आपकी वेबसाइट सर्च इंजन पे। तो ये देखिए बहुत अच्छी डिज़ाइन है यहाँ पे। अगर आपका एडसेंस अप्रूव्ड है तो यहाँ पे आप एड्स डाल सकते हो, okay, archives, Meta, latest post, और ये काफ़ी क्लीन एंड क्लियर डिज़ाइन है इस वेबसाइट की, YouTuber bio dot in. Same website हम लोग यहाँ पे आज पतंजलि डॉट कॉम पे भी बनाने वाले हैं, ओके। एंड गाइस अगर आपने अभी तक वेब होस्टिंग अगर परचेस नहीं किया और वेब होस्टिंग अगर आप परचेस करना चाहते हो तो मैं आपको विद Discount Coupon Code भी दे रहा हूँ होस्टिंगर का। तो अगर आप होस्टिंगर से परचेस करना चाहते हो तो आपको अपने ब्राउज़र पे लिखना है Hostinger dot in slash tech to next, या इस वाले लिंक से आप जाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा देखिए Discount देखने को मिलेगा। इस लिंक से आपको जाने के बाद नीचे जो भी पैकेज आपको लेना है, single web hosting, premium web hosting, business web hosting, मेरी रिकमेंडेशन यही है कि आप प्रीमियम या बिजनेस वेब होस्टिंग के साथ जाइए, ओके, क्योंकि इसमें आपको मल्टीपल वेबसाइट, हंड्रेड वेबसाइट आप बना सकते हो और यहाँ पे सिर्फ एक सिंगल वेबसाइट मिलती है। सपोज हम लोग इस पैकेज के साथ जाते हैं और इसके बाद यहाँ पे देखिएगा इस अलग-अलग आपका ऑप्शन है, हैव अ Coupon Code में आपको आना है और यहाँ पे आपको अगेन tech2next का Coupon Code एंटर करना है। यहाँ पर आप देखिए जो आपका 9000 कुछ का प्राइस था वो अभी काफ़ी कम हो गया, सिर्फ 8326। तो आपको Coupon Code में बहुत अच्छा एक Discount देखने को गाइस मिल गया है। तो ये आप ज़रूर Coupon Code मेरा यूज़ कर सकते हो, ओके। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया और Coupon Code दोनों दे दिया है, तो उसी लिंक से आप जाएँ ताकि आपको Coupon Code Discount मिल पाए, ओके। सो गाइस अगर आप देखना चाहते हैं कि होस्टिंगर में वेब होस्टिंग लेने के बाद कैसे wordpress वगैरह इंस्टॉल करना है तो उसकी भी वीडियोस मैंने ऑलरेडी बना दी है, मेरे चैनल पर हैं, आप जाके देख सकते हैं। चलिए अब हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो हम लोग आज थीम यूज़ करने वाले हैं, सबसे पहले हम लोग अपीयरेंस में आके थीम में आके अपलोड में जाएंगे और यहाँ पर जो हम लोग थीम यूज़ करने वाले हैं वो है चीयर अप। ये थीम भी अगर आप लेना चाहते हो तो wordpress list dot com से ये आपको बहुत ही सस्ते में ये जो थीम है वो मिल जाएंगी। अभी आप देखिए मैं यहाँ पे ये थीम जो है हमारा इंस्टॉल हो रहा है और ये वेबसाइट है wordpress list dot com। तो ये थीम यहाँ पे आपको अराउंड 300 या 400 रुपये में ये थीम मिल जाएगी। आप आके यहाँ पे सर्च कर लेना और यहाँ से आप थीम परचेस कर सकते हो। हर तरह की थीम और प्लगइन्स इस वेबसाइट पे अवेलेबल हैं, प्रीमियम वाली बहुत कम कॉस्ट में आपको मिल जाती हैं, ओके। तो यहाँ से आप परचेस कर लेना। और अभी हम आते हैं अपनी वापस वेबसाइट पे जहाँ पे हमारी जो है थीम इंस्टॉल हो रही है।
एंड एक बार गाइस जब थीम इंस्टॉल हो जाएगी तो हम एक डेमो इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद उस डेमो को कस्टमाइज़ करेंगे। उसके बाद हम योस्ट एसईओ को इंस्टॉल करेंगे एंड फिर हम लोग आर्टिकल लिखने के लिए रेडी हैं, हम अपनी वेबसाइट पे कंटेंट डाल सकते हैं। आगे की आने वाली वीडियोस में आपको वो भी बताऊंगा कि कंटेंट कैसे लिखना है, योस्ट एसईओ का फुल कॉन्फ़िगरेशन कैसे करना है। सो गाइस यहाँ पर अभी जो है हमारी थीम जो है वो अनपैकेज हो चुकी है और अभी ये इंस्टॉल हो जाएगी। ऑलराइट गाइस, यहाँ पे थीम जो इंस्टॉल हो चुकी है। अब अभी हम क्लिक करते हैं एक्टिवेट पे। थीम एक्टिवेट होने के बाद आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सीधा ये ऑप्शन है बिगिन इंस्टॉल प्लगइन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, आ, सबको सेलेक्ट करना है और आपको इंस्टॉल पे क्लिक करके अप्लाई कर देना है। और हमें यहाँ पे एक मिनट का, एक से दो मिनट का टाइम लगेगा। जो सारी प्लगइन्स हमने अभी इंस्टॉल की हैं सेलेक्ट ऑल करके, ये इंस्टॉल हो जाएंगी। गाइस ये जो मैं थीम आपको बता रहा हूँ ये बहुत अच्छी थीम है, काफ़ी लाइट वेट थीम है, इससे आपकी स्पीड आएगी, रैंकिंग भी अच्छी होगी और यूज़र इंटरफेस भी काफ़ी नीट एंड क्लियर है। ओके, तो बहुत बेनिफिट्स हैं इस थीम को यूज़ करने के, जो थीम मैं आज आपको बता रहा हूँ। ऑलराइट गाइस, यहाँ पर हमारी जो है प्लगइन सारी इंस्टॉल हो चुकी हैं, हमें इंस्टॉल और एक्टिवेट दोनों हो चुकी हैं। अभी हमें क्या करना है, सिर्फ इंपोर्ट डेमो पर क्लिक करना है। इंपोर्ट डेमो पे क्लिक करने के बाद अभी जो हम लोग यूज़ करने वाले हैं सबसे जो अच्छा इसका डिज़ाइन है वो ये फिटनेस वाला है। फिटनेस वाले पे आपको आना है, फुल कंटेंट करके आपको इसको इंपोर्ट कर देना है। सो गाइस कुछ ही अभी सेकंड्स में हमारी जो ये डेमो है ये देखिए इंपोर्ट हो चुका है। अभी अगर मैं यहाँ पर आता हूँ और अपनी वेबसाइट को रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे हमारी वेबसाइट का डिज़ाइन जो है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ओके, अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो दो तीन सेटिंग्स हम लोग कर लेते हैं। सेटिंग में आपके आपको परमालिंक में आना है। परमालिंक में आने के बाद सबसे पहले आप ये कस्टम स्ट्रक्चर को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से सारी चीज़ें हटा के, और ये जो पोस्ट नेम लिखा है इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। बस यहाँ पे आपका पोस्ट नेम आ चुका है। तो ये आपकी वेबसाइट का स्ट्रक्चर हो गया, आपके डोमेन का नेम, उसके बाद जो पोस्ट का नेम रहेगा वही। ओके, इसको आपको सेव चेंज कर देना है।
इसके बाद गाइस यहाँ पर आप अपनी वेबसाइट में आएंगे, देखिए कस्टमाइज़ पे क्लिक करेंगे। कस्टमाइज़ पे क्लिक करते ही आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि आपको अपनी वेबसाइट की जो भी चीज़ें चेंज करनी हो, चाहे वो कलर हो, फॉन्ट हो या फिर डिज़ाइन चेंज करना हो, तो वो सारी चीज़ें यहाँ कस्टमाइज़ पे आपको मिल जाएंगी, यहाँ से आप कर सकते हैं। सबसे पहले गाइस हम लोग देखते हैं, यहाँ पे आते हैं थीम इंट्रो एंड हेल्प, ठीक है, इसमें कुछ नहीं करना है हमें। स्किन एंड डेमो, ठीक है, इसमें से हमने फिटनेस वाला ऑलरेडी सेलेक्ट करके इम्पोर्ट कर चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे कलर एंड टाइपोग्राफी, तो आपको अगर यहाँ पे कलर फॉन्ट वगैरह चेंज करने हैं, जैसे कि ये देख सकते हो मैन थीम कलर, थीम का जो मेन कलर है, ये सब चीज़ें आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। फॉन्ट वगैरह चेंज करने हैं वो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ें मैं अभी रिकमेंड नहीं करूँगा। हम आते हैं मेन चीज़ों को देखते हैं पहले, आ, जैसे कि होम पेज लेआउट, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे ये लिस्ट पोस्ट करना है, क्योंकि ये लिस्ट पोस्ट काफ़ी अच्छा दिखता है। यहाँ पे मैंने इसको लिस्ट पोस्ट सेलेक्ट करके, और अभी हम देखते हैं साइट में क्या फ़र्क पड़ा है। तो आप देखेंगे कि नीचे ये जो पोस्ट आ रही है ये सारी लिस्ट फॉर्म में आने स्टार्ट हो गई हैं, ओके। एंड यहाँ पर अगर आप देख रहे हो कि ये जो सोशल शेयर का आ रहे हैं, तो उसके लिए आपको प्लगइन मिल जाएंगी सोशल शेयर की, वो प्लगइन आप इंस्टॉल कर लेना, तो वो भी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी। अब गाइस यहाँ पर आते हैं, हम लोग करते हैं बैक एंड लेआउट जनरल। काफ़ी सारी सेटिंग्स हैं जो आप कर सकते हो, जैसे कि अभी हम आ जाते हैं हेडर में, और हेडर में आप देखेंगे अलग-अलग आपको हेडर स्टाइल दिख रहा है। तो ये हेडर स्टाइल हम लोग टेन लिख के देखते हैं, ten nine okay five, okay. So ये हेडर स्टाइल काफ़ी अच्छा दिख रहा है। एंड और भी हम लोग अलग-अलग देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे आपको हेडर ऐड कोड भी मिल रहा है अगर आपको एडवर्टीज़मेंट ऐड करना हो, ओके। यूट्यूबर बायो में जो मैंने आपको दिखाया उसमें यही ऐड है। देखिए ऊपर हमारे सारी ये चीज़ें आ रही हैं, मेनू आ रहा है, यहाँ पे सर्च का है और यहाँ पे हमारी वेबसाइट का नाम है। सेम इसी तरीके से हमने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। तो अभी हम लोग इसको अगर रिफ़्रेश करें तो आप देखिए यहाँ पर आ चुका है नाम। इसको मैं करता हूँ बैक एंड हम नीचे आते हैं, साइट आइडेंटिटी में जाते हैं, माय wordpress ब्लॉग को हटा के हम कर देते हैं पतंजलि, ओके। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स रिव्यू, करेक्ट, इसको कर देते हैं पब्लिश, बैक आ जाएंगे गाइस। ओके, और यहाँ पे हम और भी काफ़ी सारी सेटिंग्स हैं जो आप कर सकते हो, जैसे कि हेडर एंड लोगो में आके जनरल टॉप बार में आता हूँ मैं, एंड यहाँ पर हम आ जाते हैं लोगो में। लोगो में मैं इसको रिमूव कर देता हूँ। जैसे ही मैं इसको रिमूव करूँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आप देखिए हमारी वेबसाइट का जो नाम है वो यहाँ पे आ चुका है। आपको अगर लोगो डालना हो तो आप लोगो डाल सकते हो, अदरवाइज़ आप इस तरीके से कर सकते हो। ओके, सो गाइस अब अगर आपको मेनू चेंज करना हो, ये मेनू और ये सारा जो पोस्ट है वो डेमो है अभी, तो ये सब चीज़ें चेंज करने के लिए आप यहाँ पे आइए और यहाँ पे जितनी भी पोस्ट हैं इनको आप ट्रैश कर सकते हो। मैं इसको करता हूँ move to trash, again move to trash. Okay, categories जो हैं वो भी मैं कर देता हूँ, सबको एक साथ सेलेक्ट करेंगे, डिलीट। अभी अगर हम अपनी वेबसाइट पे आएंगे गाइस तो अभी वेबसाइट हमारी जो है ब्लैंक हो गई क्योंकि सारा कंटेंट हमने हटा दिया है। अब अगर आप चाहें तो अपनी पोस्ट लिखना, अपनी कैटेगरीज बनाना स्टार्ट कर सकते हो। एंड फुटर, अगर आपको फुटर में कुछ चीज़ें चेंज करनी हो तो वो आपको मिलेंगी अपीयरेंस एंड विडजेट। तो ये जो फुटर और साइड बार ये दोनों चीज़ें आ रही है ना, वो दोनों ही चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। देखिए यहाँ पे side bar, widget, recent post, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, फुटर विडजेट वगैरह चेंज करना हो, साइड बार का करना हो, सब चीज़ें यहाँ पे हैं। यहाँ पे प्लस पे क्लिक करके आप कुछ ऐड करना हो तो ऐड भी कर सकते हो। ओके, एंड अगर मेनू को आपको कस्टमाइज़ करना हो तो यहाँ पे आप कस्टमाइज़ पे क्लिक कर सकते हो फ्रंट एंड पे आके। तो मेरे पास ये जो बैकअप है इस वेबसाइट का ऑलरेडी रेडी है, ये wordpress वेबसाइट का ही बैकअप है, इसी वेबसाइट का। मुझे क्योंकि थीम चेंज करनी थी और आपके लिए वीडियो बनाना था इसलिए मैंने पूरा रीसेट करके किया है। अभी मैं को इसको वापस इंपोर्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैं इंपोर्ट पे क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर करेंगे इंस्टॉल नाउ। इंस्टॉल होने के बाद हम रन इंपोर्टर पर क्लिक करते हैं, देन चूज फाइल, डाउनलोड्स, और ये जो अभी बैकअप हमने डाउनलोड किया था उसको मैं कर देता हूँ अपलोड फाइल एंड इंपोर्ट। ये वीडियो से पहले ही मैंने ये जो बैकअप है वो बना के डाउनलोड कर लिया था क्योंकि मुझे थीम चेंज करनी थी, पूरा डिज़ाइन स्ट्रक्चर वेबसाइट का चेंज करना था। कस्टमाइज़ में आके अगर आपको मेनू बनाने हो तो यहाँ पर आप देखो आ, ये मेनू का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल रहा है। यहाँ से आप जो भी चीज़ें चाहो चेंज वगैरह कर सकते हो, ये रिमूव कर सकते हो और नए मेनू को ऐड कर सकते हो। ओके, तो ये सारी चीज़ें रिमूव हो जाएंगी। एंड यहाँ पर जो बॉक्स वगैरह आपको बनाने हैं, कुछ हटाना है, जैसे यहाँ पर यूट्यूबर बायो में बॉक्स बने हुए हैं, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे कस्टमाइजेशन पेज लेआउट्स वगैरह में जाएंगे, सिंगल पोस्ट सेटिंग में जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगी। ओके, सो गाइस नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा, जिसमें नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको योस्ट एसईओ इंस्टॉल करना है और कॉन्फ़िगरेशन करना है और कंटेंट कैसे लिखना है, ये भी हम लोग आगे की वीडियोस में देखेंगे। अभी के लिए मैं इस वेबसाइट में जो चीज़ें थी उनको मैं डाउनलोड एंड इंपोर्ट करता हूँ और फाइल अटैचमेंट पर क्लिक करता हूँ। अब ये कुछ मिनट लेगा और हमारी वेबसाइट की जो डिज़ाइन पोस्ट है, कंटेंट है, वो वापस आ जाएगा। तो मैं अभी वीडियो को करता हूँ पॉज। ऑल राइट गाइस, यहाँ पर आप देखेंगे कि सारा जो हमारा डेटा है वो इंपोर्ट हो चुका है, लेकिन सभी की क्या है कि इमेज इंपोर्ट नहीं हो पाई है किसी कारण से। अभी अगर आप अपने हमारी वेबसाइट पे आएंगे तो देखिए ये कंटेंट जो है पहले था हमारी वेबसाइट पे, वो आ चुका है। इमेजेस हमें शायद फिर से डालनी पड़ेंगी। और अभी यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो मीनू वगैरह को कॉन्फ़िगर कर सकता हूँ, जैसे कि मैं कस्टमाइज़ पे क्लिक करके यहाँ पर हम लोग आते हैं मीनू एंड हेडर मेनू, और इस हेडर मेनू को हम लोग कर देते हैं मेन नेविगेशन, और मोबाइल मेनू में भी टिक कर देते हैं। ओके, तो अभी आप देखिए ये आ चुका है यहाँ पे मेन मेनू, इसको हम लोग कर देते हैं अनटिक है, ठीक है। इसमें हम लोग एक चीज़ और ऐड कर देते हैं, होम को ऐड कर देंगे हम, होम पेज को। तो इस तरीके से देखिए डिज़ाइन हमारा हो चुका है। इमेजेस यहाँ पे अभी आएंगी तो और अच्छा लगेगा, यहाँ पे ऐड आ जाएगा। एंड यहाँ पे आपको अगर बॉक्स वगैरह लानी हो लेआउट में तो वो आप ला सकते हो। यहाँ पे कस्टमाइज़ में ही आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ओके, और यहाँ से कुछ रिमूव करना हो साइड बार से तो वो आपको आ, अंदर से यहाँ से मिलेगा अपीयरेंस में जाके विडजेट से। बस गाइस इस वीडियो में इतना ही। कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। एंड अगर आप अपने कोई वेबसाइट सेल करना चाहते हो, एडसेंस अप्रूव्ड या कोई भी नॉन अप्रूव्ड हो, फिर भी आपको वेबसाइट सेल करनी हो, बाय करना हो, बैकलिंक्स लेनी हो, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कराना हो या अपनी वेबसाइट के लिए कंटेंट लिखवाना हो, आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है। Thanks for watching this video.